नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Study Glows पर। Social media पर आप जो कुछ भी देखते हैं, क्या वो वाकई में सच है? कई सारे ऐसे इन्फ्लुएंसर्स हैं जो कि अपनी बड़ी बड़ी गाड़ियों को दिखाते हैं, लैम्बोर्गिनी दिखाते हैं और आप लोगों को अट्रैक्ट करने की कोशिश करते हैं। क्या उनकी जिंदगी वास्तव में है वैसी ही, या फिर केवल अपने फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए ऐसा किया जा रहा है? क्या आज फॉलोअर्स इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गए कि एक व्यक्ति जो कि Social media का यूज करता है उसके लिए फैमिली कुछ भी नहीं है, Social media ज्यादा जरूरी है? आए दिन हम लोग ऐसे केसेस को देखते हैं जहां पर Social media के फॉलोअर्स बढ़ाने के लिए पार जो है, यानी कि हद जो है वो पार हो जाती है। बहुत सारे ऐसे Social media के इन्फ्लुएंसर्स हैं जो कि महंगी महंगी गाड़ियों के अंदर घूमते हैं, अजीबोगरीब कपड़े पहनते हैं, झूठ बोलते हैं अपने व्यूअर्स से कि देखिए मैं ऐसी जिंदगी को जी रहा हूं, आप लोग भी ऐसी जिंदगी को जी सकते हैं। आजकल यूट्यूब पर एक ऐड चल रहा है कि मैं एक महीने के अंदर करोड़ों कमाता हूं, कि आप भी करोड़ों कमाना चाहते हैं। ऐसे बहुत सारे ऐड जो है वो आज यूट्यूब के ऊपर बहुत घूम रहे हैं, खासतौर पर इंस्टाग्राम पर, फेसबुक पर बहुत सारे रील्स वगैरह आप लोग देखते हैं। लेकिन क्या वास्तव में उनकी जिंदगी सच है? इस चीज को हम लोग समझेंगे एक बहुत बेहतरीन स्टोरी से। स्टोरी क्या है? स्टोरी के अंदर एक बंदर है, इसको, इसको कहते हैं monkey trap. Monkey trap story इसको हम लोग कहते हैं। होता क्या है कि बेसिकली कोई भी एक बंदर है, इसको लालच के अंदर फंसाया जाता है। किस प्रकार से? एक मटका होता है और मटके की जो ओपनिंग होती है वहां से हाथ जाने का रास्ता रहता है। उस मटके के अंदर खाने का सामान रहता है जो कि बंदर को बड़ा अच्छा लगता है। अब बंदर क्या है कि उसके अंदर, उस ओपनिंग के अंदर हाथ तो डाल सकता है, लेकिन जैसे ही उस सामान को उठाएगा तो उसकी मुट्ठी बंद हो जाएगी और मुट्ठी बंद होने के बाद इसकी चौड़ाई बढ़ जाएगी और फिर वो हाथ को बाहर नहीं निकाल सकता है। इसको कहते हैं मंकी ट्रैप। अब या तो उसको वो सामान छोड़ना पड़ेगा तब तो हाथ बाहर निकल जाएगा, लेकिन अगर वो सामान सहित बाहर हाथ निकलने, निकला, निकालना चाहेगा तो वो जो मटकी है उसके हाथ में फंस जाएगी। तो या तो उसको वो सामान छोड़ दे तब तो वो उसके जो है वहां से उस ट्रैप से बाहर निकल सकता है, नहीं तो वो जो मटका है वो उसके चारों तरफ हाथ के अंदर जो है वो फंस जाएगा। ये ट्रैप है। वैसे ही Social media भी काम करता है। Social media के ऊपर अगर आप किसी चीज को छोड़ते हैं, यानी कि आपका जो इंटरेस्ट है आप उसको अब छोड़ नहीं सकते हैं। आपके फॉलोअर्स इतने बढ़ चुके हैं, आपके मिलियंस के अंदर सब्सक्राइबर्स हैं, आप ये है वो है, कल को छोड़ने के लिए कहा जाए तो आप छोड़ नहीं पाएंगे उसको, है ना। अगर आपको इस एडिक्शन से बाहर निकलना है तो कहीं उसको छोड़ना पड़ेगा, तभी आप एडिक्शन से बाहर निकल सकते हैं। तो जो ये झूठा संसार आप लोग देख रहे हैं, क्या वास्तव में इसके सहारे जिंदगी बिताना इतना आसान होता है? लेकिन इससे जो एडिक्शन हो जाता है, झूठ बोलने का भी एडिक्शन होता है, ड्रग्स से भी बहुत खतरनाक है।
ड्रग्स से भी ज़बरदस्त खतरनाक है Social media के ऊपर झूठ बोलना, उसको इन्फ्लुएंस करना। 75 डेज़ के हार्ड चैलेंज के साथ में आप लोग हमारे साथ में जुड़ सकते हैं, जो कि काफ़ी वास्तविक है रियलिटी के साथ में, जो कि एक हम लोग कह सकते हैं कि आपको कहीं ना कहीं ज़िंदगी के अंदर बहुत आगे पहुंचाएगा और मिनिमम प्राइस के अंदर थ्री फिफ्टी रुपीज के अंदर आप लोगों को 75 डेज़ तक हम लोग रेगुलर फॉलो करेंगे। 75 टेक्निक्स आप लोग को बताई जाएँगी। कूपन कोड यूज़ करना है चैलेंज, जिससे आप लोग हमारे इस कोर्स के साथ में जुड़ सकते हैं। जब से आप लोग इस कोर्स के साथ में जुड़ेंगे तब से ही आपका 75 डेज़ का हार्ड चैलेंज शुरू हो जाएगा। सबसे पहले रूल्स का वीडियो आप लोग देख लीजिएगा इसमें, है ना, ठीक है। चलिए देखते हैं कि Social media के यूजर्स कितने हैं। अगर हम लोग चाइना में बात करें तो मिलियंस के अंदर देख रहे हैं। 2027, 2027 तक इतने हो जाएँगे, ठीक है। चाइना के अंदर आप लोग ये देख रहे हैं लगभग 1212, 1212 मिलियंस के अंदर है। भारत में उसके बाद दूसरे नंबर पर है 1177, 1177। अमेरिका में 327 काफी कम है, जबकि अमेरिका ही Social media को परोसता है लेकिन खुद खाता नहीं है। इसलिए रेस्टोरेंट का मालिक जिस खाने को दूसरे को खिलाता है खुद नहीं खाता है कभी। जापान देखिए 113 और बांग्लादेश काफी नीचे है 22 मिलियन के आसपास। हम लोग व्हाट्सएप व्हाट्सएप को यूज करते हैं। अच्छा, स्टेटस को लगाने के लिए हमारे अंदर बड़ा वो रहता है, स्टेटस लगाएँगे, कहीं घूमने के घूमने के लिए गए, वहाँ पर स्टेटस, मैं यहाँ आ चुका हूँ, है ना, हम लोग घूमने के लिए जा रहे हैं आज, इस तरीके से। तो मतलब अपनी जो पर्सनल लाइफ है उसको भी बड़ा खोलकर वो दिखाता है। मतलब आपकी तिजोरी की चाबी जो है उसके हाथ में रहती है, वो जानता है आपको, नहीं चाहते हुए भी आपके बारे में सब कुछ वो जान जाता है। तो स्टेटस लगाना आजकल एक स्टेटस सिंबल बन चुका है। मुझसे पूछा जाए कि मैंने स्टेटस कब लगाया था लास्ट टाइम, तो मुझे ऐसा लगता है कि मैंने स्टेटस लगाया होगा आज से तीन या चार साल पहले, क्योंकि स्टेटस लगाने का बेसिकली टाइम तो है नहीं, पहली बात तो ये है। और स्टेटस लगाने से जिंदगी बदलती नहीं है कभी भी, ठीक है। बस आप एक मन की भड़ास को निकाल लेते हैं। मुझे, मैंने बहुत लंबा हो, समय हो चुका है, ना ही मैं इंस्टाग्राम पे हूँ, ना ही मैं फेसबुक पे हूँ। हाँ, बस यूट्यूब पे आप लोगों से मुलाकात होती है, इसके अलावा और कहीं जो है मैं आपको देखने को नहीं मिलूँगा। मस्त लाइफ है, आराम से जिंदगी वाली, है ना। और मैं अपने पेरेंट्स के करीब ज्यादा रहता हूँ, है ना। मैं उनके उनके जो विचार हैं, उनके जो व्यूज हैं, उनको बहुत शेयर करता हूँ, ठीक है। चलिए, मैं उसी में खुश हूँ। फेसबुक वगैरह है, इन सबसे जो है आप लोग कनेक्टेड रहते हैं, ओके। अच्छा, अब देखिए बेसिकली आप लोग किस चीज का शिकार हो जाते हैं। लोग Social media के ट्रायल के शिकार हो रहे हैं कि यार ठीक है एक बार यूज करके देखते हैं, ऑनलाइन बुली करना, ये सब जो है, भाई देखिए आप कितने फॉलोअर्स हैं, ये है, कहाँ पे जा रहे हो घूमने के लिए, अरे वो क्या कहाँ पे जाया घूमने के लिए, नीचे दस पाँच जो है मैसेज के अंदर गालियाँ वगैरह लिखी रहती हैं, है ना। इस तरीके से सोशल बुलिंग जो है आपको होना शुरू हो जाता है, जिससे आप लोग डिप्रेशन के अंदर चले जाते हैं।
अपनी झूठी इमेज पेश करते हैं दूसरों के सामने, कपड़े पहनते बड़े ज़बरदस्त, यानी कि घर पे तो साड़ी के अंदर, घर पे तो जो है वो सिंपल कुर्ते और पायजामे में, और लेकिन बाहर जाएँगे बिल्कुल गॉगल्स वगैरह लगाकर, ये क्या है? झूठी इमेज है। ऐसी इमेज आप लोग को डेवलप करनी है जिसको आप लोग हर जगह परस्यू कर सकते हैं, वो एक्चुअल इमेज होती है, केवल लोगों को दिखाने के लिए नहीं, ठीक है? ओके, पीयर प्रेशर जो है वो बढ़ना, जैसे आप लोग चाहते हैं कि Social media को यूज़ करें, वहाँ फॉलोवर्स हमारे बढ़ जाएँ, फेक न्यूज़ जो है उसके शिकार आप लोग हो जाते हैं कि यार देखो उसके तो इतने सब्सक्राइबर हैं, वो यूट्यूब से इतना कमा रहा है, करोड़ों कमा रहा है और मैं कुछ भी नहीं कर रहा। ये क्या है? वो फेक रहता है सब कुछ। एक्चुअल में जो है वो मेहनत काम करती है। फिर आपको एंजाइटी, डिप्रेशन, अकेलापन और ये सब जैसे ही कंक्लूड होता है तो आप लोग एडिक्शन की तरफ़ बढ़ना शुरू कर देते हैं, आपको एडिक्शन होना शुरू हो जाता है। हो सकता है कि आप ड्रग्स को परस्यू करने लग जाएँ, और ड्रग्स भी खतरनाक है, आपका ये Social media का एडिक्शन, तो ड्रग्स से आप लोग जो है वो उसको कंज्यूम करने लग जाते हैं, पॉर्न वीडियोस वगैरह देखने लग जाते हैं, है ना, कहीं तो आपका डिप्रेशन निकलेगा ना। इस तरीके से जो है आप उसकी तरफ़ बढ़ जाते हैं। आपकी बॉडी में स्ट्रेस हार्मोन का लेवल जो है वो बढ़ जाता है, आप डोपामाइन, आपका डोपामाइन जो है वो बहुत एक्टिव हो जाता है, आपकी एंजाइटी, डिप्रेशन बढ़ जाता है, सोशल आइसोलेशन आपके अंदर हो जाता है, बच्चे पढ़ाई में पिछड़ जाते हैं। जो बच्चे Social media का यूज करते हैं, मोबाइल फोन का यूज करते हैं, वो पिछड़ जाते हैं। क्या इसका कोई सॉल्यूशन है? इसका सॉल्यूशन ये है कि वैसे तो हमने बहुत सारी टेक्निक्स बताई हैं, बहुत सारी टेक्निक्स जो हैं वो आप लोग को बताई हैं, आपको 75 टेक्निक्स बताई जा रही हैं और बड़ी कारगर है। वाकई में व्यूअर्स को काफी हेल्प भी उसके अंदर मिल रही है, आप लोग भी उसका जरूर फायदा उठाइए, इस हार्ड चैलेंज को जरूर एक्सेप्ट कीजिए, आपकी will power increase होगी। लेकिन अगर फिर भी बोला नहीं सर हमको टेक्निक नहीं सीखनी है, तो एक ही उपाय है, डिलीट द अकाउंट, है ना, delete this account social media का। वो फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, डिलीट कर दो, मस्त रहो आराम से जिंदगी के अंदर। क्या ही रखा है यार, मैं रियलिटी कह रहा हूं आप लोगों से, वास्तविक जीवन जिए आप लोग, अपने जो फैमिली मेंबर्स हैं उनके साथ में जीना जिंदगी शुरू करो, आपकी जिंदगी जो है वो बड़ी खुशनुमा हो जाएगी। लेकिन फिर भी आप पहले से ही किसी Social media के एडिक्शन के अंदर हैं या किसी भी एडिक्शन में हैं, आप हमारे साथ में जरूर जुड़िए। 75 डेज के हार्ड चैलेंज में आपको बहुत कुछ जो है वो मिलने वाला है, ठीक है, ओके, जुड़ेंगे आप लोग, चैलेंज कूपन कोड को यूज कर लीजिएगा, डिस्काउंटेड प्राइस में आप लोग को मिलेगा। और जब से जुड़ेंगे मात्र थ्री फिफ्टी रुपीज में 75 डेज तक हम लोग पढ़ा रहे हैं, इतना बड़ा एक सेक्रीफाइस भी आप लोग कह सकते हैं, है ना। तो जरूर ज्वाइन कीजिए, जब से आप लोग ज्वाइन करेंगे तब से ही आपका हार्ड चैलेंज शुरू हो जाएगा। दीपक इंदौरा ऑफिशियल, आप लोग टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिए, यहां पर आपको अपडेट्स अवेलेबल करवा दी जाएंगी। मिलते हैं आप लोगों से अगले सेशन में, तब तक धन्यवाद, थैंक यू, जय हिंद।